यहां हम BA 5th semester में political science में objective question देखेंगे और यह BA के साथ साथ TGT या PGT की आप तयारी करते हैं तो political science या civic से तो उसके लिए भी समान रूप से उपयोगी है तो revision कर सकते हैं देख सकते हैं तो देखते हैं question हमें पहला जो question है किस राजनितिक चिंतर ने राजनिति को अधिपती विग्यान या master science कहा था तो अरश्तु ने कहा था अरश्तु राजनिति विग्यान के जनक भी कह जाते हैं अगला question है कि निमनल इखित में से किसी देश की तुलनात्म गध्यान करने के लिए किसी एक कोच चुना जाएगा राजनितिक दल संसद सेन उप्रवत सभी तो डी जो है सही हो जाएगा तो लिनात्म गध्यान करने के लिए इन तीनों का अधियान किया जाता है किस राजनिति वेग्यानिक ने राजनिति को मुल्यों का अधिकारी का बंटन कहा तो यह very important question है डेविड इस्टन ने इसका सही एंसर हो जाएगा कई बार पूछा है यह अगला question है सर प्रतम किस चिंतक ने तुलनात्मक गिधी कप्रियों किया तो अरश्तु ने किया यह फादर आप political science पी माने जाते हैं पाचल है कौन सा तुलनात्मक राज़िたीम सरकार के के विशे छेडर में आता है तो समी आ जाएगा राज़िति कनुभग our राज़ितिक व्यχार राज़ितिक संस्थान ह् यह सभी तुलनात्मक राज़िति वमसरकार के विशे च्छेडर में आते हैं च्विशन दो निव्ह निविश निरगथ उपागम किसके द्वारा विकशित किया गया है जब इसप्रेट ऑफ राज किसके पुष्टख है उप्रस्देजिर आँने कितने सम्हिधानों निविशोष नतर आठसी ऩराई सब्सक्राइख देशों के समिधानों का तुलनात्मक अदियान किया था अगला question है theory and practice of modern government के लेखक कोन है तो हर्मन फाइनर जो है theory and practice of modern government पुस्तक के लेखक है तो लनात्मक राजनिती का जनक कोन है तो of course अरस्तु ही है समाज के विना मनुष्य पसु है या देवता यह कथन भी किसका है यह अरस्तु का ही कथन है अगला question है अरस्तु के अनुसार कौन सी सरकार सबसे अच्छी है तो जो quality है राज बेवस्ता जिसको इन्होंने quality कहा है वो सरकार सबसे अच्छी है तुलनात्मक राजनिती केंदित होता है किस पर विशय देश धर्म उपरक्त सभी पर अगला question है तु कह रहाएगी तुलनात्मक राजनिती की परवासा देते विए किस ने कहा कि तुलनात्मक सरकार वरतमान विश्व में दास्टिय सरकारों के प्रतिमानों का तुलनात्मक अध्यन है तो यह जीन ब्लॉंड जीन को जीन बोंदा भी कहा जाता है उन्हीं का कधन है अगला question है आमें नेवंपाल के नुसा तुलनात्मक राजनिती के कितने मौलिक तत्व हैं तो तीन मौलिक करतव नहीं है यह तत्व हैं तुलनात्मक राजनिती के तीन तत्व माने गये हैं अगला question है प्रवंद की ग्रिट की अधाड़ा को किस ने प्रस्तित किया तो यह question जो है black and mutant यहाँ पे लिखरा है देख सकते हैं अगला question है राजनितीक सिधान की प्रमुक्रिया इंस्विकार की गई है उसमें क्या सामिल है तो इसमें वरड़न पुननिर्माड और समालोचन उप्रुकते सभी सामिल है अगला question है अरस्तु निकिस पद्धिती को अपना करेश का कद्यिता तो इक चीदि हमर्ख नीगरनात्मक् पत्धिती प्लेटो ने अपनाया था और आगनात्मक Calvin आरश्तु द्वारा प्रयूमें लाया गया था तुलनात्मक सरकार & Sims इस प सिरकार तो यह माईकल कार्टीस की सिरकार K motiv Reutu社 ने सरकार के डॵिशिश्यवाडद लघ अनिवारिक होती है तो संधिय सासन में द्विश्चाइब जरूर कर ले ताकि मेरी वीडियो को प्राप्त कर सके और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर ले आगे देखते हैं तुलनात्मक राजनिति ज्यादा तर पध्धती परक होती है जो किस बात पर केंद्रित होती है नेक्स क्योशन है कि देश में तुलनात्मक राजनितिक अध्यान के लिए निमनलिखे में से अध्यान के लिए लिया जा सकता है तो तुलनात्मक अध्यान के लिए राजनितिक दलों को सिनाओं को और संसत को इन सभी को लिया जा सकता है फिर अगला क्योशन है तु फेलिवेस्टर क्या है लात वोट देरी करने के लिए सनसाफ में एक लंभा जिसको फेलिवेस्टर कहा जाता है अमेरिकी स्वतंत्ता की ओर्श्राओं कभ जारी किया गया था वेरी इंपोर्टेंट है 1776 में अमेरिकी सम्विधान में एक प्रेस्तावना शामिल है और इसमें साथ लेख है यानि टोटल जो है 7 आर्टिकल्स है और एक प्रियम्बल है अमेरिकी सम्विधान किस सिधान पर अधारित है तो यह अधिकारों की विभाजन पर अधारित है फिर है न्यूजर्शी उजना की द्वरा समर्थित होने की सबसे अधिक संभावना है तो छोटे अबादी वाले राजे पौन से दो राजनिती विचारक तुलनात्मक राजनिती के संस्थागत द्रिष्ट कोण का प्रतिनिधित्व करते हैं इंपूट अउट्पूट द्रिष्ट कोण के लिए प्रासंगिक नहीं है तार्शनिक संस्थागत लटियासित्व वियोहार जो है ये परम्प्राग द्रिष्ट कोण में यह एक अधोनीधिक द्रिष्ट कोण है सही एंसर भी हो जाएगा नेक्स क्यूशंच कह रहे कि विकास somebody को किज रूप से संधासे और के रूप के लिए कानूनी द्रिश्टिकों को नहीं अपनाया राजनीती संस्किती में परिवर्तन कैसे होता है तो इसमें राजनीती संस्किती में बार-बार परिवर्तन होते रहते हैं कि अगला क्वुस्टमन है कि 1787 में अमेरीकी समयधान की द्रिष्टी किस के द्वारा की गई थी तो अमेरीकी समयधान की द्रिष्टी क्वुस्टमन मी थ् honor चेप है हन्म कि 9व यीर बने थे अग्षिस्टें लोगों की आवाज कि तुल्हाम भग्वान की आवाज से किस ने किया तो मैक आवेली ने किया है और यह वेरी इंपॉर्टन क्राणीएक की अधिकर पद्धती परेक्थ होती है जो किस पर केर से है तो एक विष्लेशन का हिसा कैसे इसको भी इंपॉर्टन मा संदेश्टाथ में कर्यात्म दिश्टकोन से प्राप्त किया गया है क्या तो समाने पर राली सिधान्त इस में पूछा गया था तो देख सकते हैं आप इसको पोस्ट विहावियर रिलेज्म का जो अप्रोच है वो कब सामने आया तो यह जो है बीसवी सधी के मद्य 60 के दर्सक में यानि जो है 1950 के बाद 1960 के दर्सक में ये आया है राजनी की संस्किती बदलती है कैसे तो ये बार-बार बदलती रहती है पॉलिटिकल कल्चर जो है चर्च क्लब ब्योशाई ये सभी किसके तत्व है तो नागरिक समाज के तत्व है चर्च क्लब और ब्योशाई सनुकतराज अमेरिका के समिधार में पहले दर्सन सोधन क्या कहलाते हैं वेरी इंपोर्टेंट है तो अधिकारों का विदयक है प्रतम दर्सन सुदन जो अमेरिकी समिधान में किये गए हैं वो अधिकारों से संबंदित है अगला क्वेशन कह रहा है कि निमनलखित में से कौन सी अमेरिकी समिधान की विशेष्टा नहीं है तो एक सदनी नहीं है ये क्योंकि वहां पे द्री सदने विधाईगा है यहां पूछें कौन से भी सिस्ता नहीं है सनुक राज अमेरिका के प्रतम राजपती कौन थे जाजवर सिंग्टन थे और नेक्स क्वेशन और लास क्वेशन है आज के वीडियो का 1840 के बाद से सब्ता के किस दिन अमेरिकी जरूर करें धन्यवाद